पेट की गैस को पाँच मिनट में एकदम से बाहर निकालने का बिल्कुल रामबाण नुस्खा लेके आई हूँ दोस्तों। कुछ भी खाते पीते हो, पेट फूल जाता है, गैस बन जाती है और कभी-कभी तो गैस सिर में चढ़ जाती है, सिर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। इसके अलावा अगर आपको कब्ज रहती है तो भी ये आज का जो नुस्खा है आपके लिए हंड्रेड परसेंट कारगर है। पुरानी से पुरानी कब्ज से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। एक पतीला ले लेंगे और इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। और ये देखिए, ये जीरा लिया है, ये कच्चा जीरा है और जीरा सबके किचन में होता है। तो इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे। और ये दूसरी चीज़ दालचीनी है। दालचीनी भी तकरीबन सभी के घर में होती है। ये दालचीनी के पेड़ की छाल होती है, इस तरह लकड़ी जैसी। तो इसका हम एक छोटा टुकड़ा डालेंगे, क्योंकि जो दालचीनी होती है ना, गर्म तासीर की होती है, तो इसका छोटा टुकड़ा डालेंगे। अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर है तो भी एक चौथाई चम्मच आप पाउडर डाल लीजिए। अब इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रखे रहने देंगे। पाँच मिनट में ये धीरे धीरे पकता रहेगा। और ये जो दो चीज़ हमने डाली है ना, जीरा और दालचीनी, इनका सारा फ्लेवर इस पानी में आ जाएगा। पाँच मिनट बाद आप जब देखेंगे तो इसका कलर देखिए इस तरह से चेंज हो जाएगा। इसमें अब ये जीरे और दालचीनी का फ्लेवर आ चुका है, तो इसको हम गरम-गरम ही छान लेंगे। अभी हम इसमें दो चीज़ें और मिलाएंगे। ये देखिए, ये नींबू है और नींबू भी पेट की बीमारियों के लिए, पेट की गैस के लिए बेहद लाभदायक होता है। तो हम आधा नींबू लेंगे और ये छलनी रख के ही इसको हम निचोड़ देंगे, क्योंकि जो बीज निकलेंगे ना वो छलनी में ही रह जाएंगे। तो इस तरह से आधे नींबू का रस हम इसमें मिला लेंगे। और ये देखिए, ये है काला नमक। आपने काला नमक ही लेना है। अगर बड़ा गिलास है तो आप आधा चम्मच काला नमक ले लीजिए और गिलास थोड़ा छोटा है तो नमक भी थोड़ा कम कर लीजिए। इसमें आधी चम्मच से थोड़ा कम हम नमक मिलाएंगे, काला नमक। ये जो ड्रिंक बन के तैयार हुआ है ना दोस्तों, पेट की गैस के लिए और कब्ज़ के लिए बिल्कुल रामबाण है। आपने इसको गरम-गरम ही पीना है। जब ये पीने लायक हो जाए ना, हल्का हल्का गरम रहे, तभी आप इसे सिप सिप करके पी लेना। आपको पीते ही आपका मन अगर गैस के कारण ऐसे मचल रहा ना, जैसे उल्टी जैसी कई बार फीलिंग आती है, पीते ही आपको आराम महसूस होगा, मन खुश हो जाएगा और गैस धीरे धीरे आपकी पूरी निकल जाएगी, बिल्कुल चैन की सांस ले पाओगे। और अगर आपको कब्ज़ रहती है तो भी आपके लिए ये बहुत ज़्यादा लाभदायक है। अगर आपको पुरानी कब्ज़ रहती है, बहुत दिनों से कब्ज़ है, तो आप इसका सेवन लगातार पंद्रह दिन कीजिए।
सुबह और शाम। सुबह खाली पेट ले लीजिए और शाम को खाना खाने के एक घंटा बाद ले लीजिए। पंद्रह दिन अगर आप लगातार ले लेते हो ना तो पुरानी से पुरानी कब्ज़ से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। और एक बात लेकिन ध्यान रखने की है यहाँ, अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को ये नहीं लेना है। और अगर किसी का बीपी हाई रहता है तो उन्होंने नमक नहीं डालना है, बिना नमक के ही पी लेना है। तो ये था दोस्तों आज का छोटा सा नुस्खा, बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.